वाइट वाले बोर्ड में लिखा है कि यह जो गुफाए है यहां पर बहुत बिख्षों रहा करते थे बहुत बिख्षों के लिए गुफाए बनाई है क्या यह सच है वो तो पांडवी बेठक होता है सद्या बीद गई है लेकिन सब्वेता वही पर है समय बीद गया है लेकिन रहा वही पर है जैभीम नमो बुद्धाए आप सभी का स्वागत है आपके चहते चैनल पर जिसका नाम है बोधी सत्व इस बोधी सत्व यूट्यूब चैनल के माद्यम से आप प्राचीन भारत का इतियास देख रहे हो हम आये हुए है गुजरात में और सवराष्टर यहां की जो प्राच प्राचीन बहुत गुफाए प्राचीन बहुत अस्तूप और जो प्राचीन बहुत स्मारक है यह इस चैनल के माद्यम से आपको दिखाने की कोशिश की जारी है आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है आज हम राजकोट जिल्ले के देव भूमी द्वार का यह ज धिंगेश्वर मंदिर नाम से जाना जाता है और धिंगेश्वर मंदिर जो है यानि कि यह जो प्राचीन बहुत गुफा है इसके अंदर जो बहुत स्तूप है शिवलिंग कहा जाता है तरसले शिवलिंग नहीं बलकि यह प्राचीन बहुत स्तूप है इसकी जानकरी स्वयम एर्कलोजी के मुताविध, भारतिय पुरात्री विबाग के यह जो प्राचीन बहुत गूफा है, इनका निर्मान चशोती सदी में निर्मान किया गया है और यहां का जो structure है, यह विहार और जो स्टूप का structure यहां पर दिखाए देता है और इन गुफाओं का जो निर्मान है सवराष्ट्र में शत्रब राजाओं के काल में हुआ है इस प्रकार की जानकारी हमें मिलती है लेकिन हम इसका ठीक तरीके से निरिक्षन करें इसके स्टड़ी करें तो हमें पता लगे हैं यहां का जो स्टूप है यह बहुत ही पूरान है यानि कि इसा पूर्वा यह पहले दूसरी शताबदी का स्टूप हमें दिखाए देता है क्योंकि इस प्रकार के स्टूप हमें महाराष्ट्र में भी दिखाए देते हैं तो आप यहां तक जाने के लिए हम पोरबंदर जो रोड है यहां से हम आगे जा सकते यहां पोर बंदर वाले रोड से हम डायरेक्ली रानपर इस डाव में जा सकते हैं हम जुनांगट से आ सकते और साथ हम अगर सोमनात यहां से आ prawda यहां से भी यहां पर जाने के लिए हमें रास्ता मिलीगा रान पर यह जो गाव है इसका जो लोकेशन है लिंक में आपको दिया गया है इन प्राशीन बहुत गुफा होगा तो इससे आप इस तल तक पहुश सकते हो अगर आप यहां के नेरबाय हो या फिर आत्वा आप आना चाहते हो तो चले आज का यह वीडियो हम शुरू करते हैं आप से अनुरूद है इस वीडियो को आप जाद से जादा शेयर करें ताकि यह जो महत्वपूर्ण जान करें हमारे सभी भाईयों को पता चले है तो चले आज का यह वीडियो हम शुरू करते हैं सवराष्टर की बाद की जाये तो सारे देश में महाराष्टर के बाद सबसे अधिक प्राचीन बौध गुफाव का निर्मान यही हुआ है इस काम में शत्रप राजाओं ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है भाव नगर से लेकर राजकोट तक इन प्राचीन ब का जो दिंगेश्वर महादेवे यह दरसल एक प्राचीन बहुत स्थूप है या शीवलिंग है यहां भी देखने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण यह वीडियो है यहां पर देखें यहां पर का जो पत्तर है चुना पत्तर है आपको कटा हुआ यहां पर दिखाए दे रहे कि देखें एक गुफा है यहां पर यह विहार टाइप की गुफा है आप देख पारे हो अभी थोड़ा अंधिहारा हुआ है शाम का समय है इस कारण तो देखें इस प्रकार से चली आगे आईए यहां पर जो भारतिय पुरातन विभाग का बोड़ है इसमें साब तोर पर यह लिका है कि यह जो गुफाये है यह बहुत गुफाये हैं यहां पर पिलर दिखाए देते हैं और साथ ही साथ यहां की एक जो गूफा है, जिसके अंदर लिंग है, दरसल वो लिंग नहीं, बलकि प्राचीन बहुत स्थूफ है और साथ ही साथ, यह जो प्राचीन बहुत गूफाए हैं, इनका निर्मान, शत्रपों के काल में हुआ है यहाँ पर भारतिय पुरातन विबाग कहता है और यहाँ पर एक दूसरा बोर्ड है यह जो एतियासिक वास्तु है इस एतियासिक वास्तु को सवरक्षित स्मारक का दरजा मिला है इसका यह बोर्ड है महाराज यह जो पवित्र स्तल है इस पवित्र स्तल की जान करें दीजा थोड़ी बहुत कि यह स्तल क्या कहता है इसकी महता क्या है उसको पांडू का वकत का बोलता है उसका नाम जुना पुरानी है एग्षाय वीमेश्वर और यहां पर कौन से भगवणर थे जैट्पवान है माता जी गये उसका नमान है और वहां पर घरतिया पुरात नवी बाक्का बोर्ड लगाय का उसके बारे में थोड़ी जान कर दीजिए पुरानी वो सब भोईरा जाजा होता है तो इतना जरिया है सब खतम हो गया खान में उसके अंदर क्या लिका है कि उजे जो स्तल है यह एक बॉद्ध स्तल है और यह जो गुफाए है यहां पर बॉद्धिक्षों के लिए बनाया क्वाइए हुआन यहां पर बॉद्धिक्षıs के लिए बनाई है पर लिए। इससे बहुत्य अग्र सब्सकया जैन लिए लाजन मंद यहां आप वी सा데 तवब यह मुस्का वो जो श्यूंग है और सललंगर मुद्ध नाया Peter बाबा बहुत दस्तूप नहीं करके तो बहुत दस्तूप भी हो सकता है ना पूछी बता रहे कि यहां पर जो विहार है उसके अगे सामने भी और छे वियार थे जुना अगड़ हता था अभी नहीं है क्या अभी नहीं है यहां पर कुछी दूरी पर ऐसे च्छे नीचे आपको गुफा दिखे आपको जो की विहार स्ट्रक्चर है इस प्रकार के च्छे है अभी नश्ट हो गया अभी फिलल यहां पर जो इतना आजर है किस तरह से उसका नश्ट हो गया वह तो पत्थर काड़ने वाला काड़ता है आचा यहां पर जो इल्ली गली जो पत्थर काड़ते या फिर यहां पर जो चूना पत्थर है उसके जो इटाय बेची जाती है तो इसकी इटाय बना कर लोगों ने यहां के बेज दिए अच्छा तो यह आपर भारती पुरात्र मिवाग द्वारा यहां पर अभी सवरक्ष है कोई बंध जगह पर जाता नहीं है यह तो यहां पर महाराज जी ने ये जो चल है इस थाल कि जान कर दी है और जो बहुत सूप है जिसे शूर को महारा जी जान करेंगे यहां पर बहुत बड़ा है यह इतना बड़ा यह जो प्राचीन बहुत दूप है यहां में दिखाए देगा इसे यहां पर सिमेंट लगा गया है सिमेंट लगा कर यह इसे आकार दिया गया है बट यह जो आपको structure दिखाए दे रहा है यह structure स्टूब हमें दिखाए देखे सरकल आमोमान जितनी भी प्राचीन बहुत हैं उन प्राचीन बहुत हुद हमें इस प्राकर का इसका प्रामें दिखाए रहां करhol कि यहां यहाँ पर जो पंडिजी है, फिर यहाँ के जो गाउवाले हैं इसे दिंगेशोर महादेव करके पूसते हैं, इसकी पूजा करते हैं परंतु यहाँ पर प्राचीन काल में बहुत अभिख्षु रहा करते थे और वो यहां से बहुत धम्म का प्रचार प्रसार करते थे लेकिन आज सारे भारत भर में जो प्राचीन बहुत दस्तूप है वो इस प्रकार से कनवर्ट किये गए हमें दिखाए देते हमने यहां पर भारतिय पुरातन विभाग का बोड़ देखा भारतिय पुरातन विभाग स्वयम कहता है कि यह एक प्राचीन बहुत दस्तूप है यह मैंने कहता और किसी भी प्रकार का किसी भी समाज की भावना को या पिर उनकी श्रद्दा को हमें ठेज पहुचाना नहीं है आपकी श्रद्दा है लेकिन जो सच्चा इतियास है या पिर जो सत्य है वह सत्य कतन इस चैनल के माध्यम से किया जाता है आपकी किसी भी प्रकार की भावनाव को किसी भी प्रकार की ठेज पहुचाने का कारिया यह चैनल नहीं करता है तो यह जो दिंगेश्वर महादेव है यह बौध भिख्षू के लिए बना हुआ पूरा शेत्र है और यहाँ पर प्राचीन बौध अस्तु आमें दिखाए देता है विहार दिखाए देते हैं संगाराम दिखाए देते हैं संगाराम याणी जहाँ पर बौध भिख्षू आर सेरा चाया हुआ है इस वज़े से हम आपको लाइट में दिखा रहे हैं ताकि आपको अच्छे से यह चीजे दिख पाए कि किस प्रकार से सारे भारत बर में जो प्राचीन बहुत अस्तूप है उसे श्यूलिंग या फिर लोग उसे शंकर का पिंड समझ कर उसे पूस्ते हैं तो साथी वोग इस प्रकार के वीडियो आप तक इस चैनल के माध्यम से पिर नहीं से आते रहेंगे इसके वहां को सयोग करें और अज आज यह क्यों को अच्छाशा होगा हो तो मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, अगले जानकारी के साथ, तब तक आप अपना ख्यार मेंगे, जै भीम, नमो बुद्धाय, जै भारत आगले के साथ, आप, गदीए, जै भारत